नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारा YouTube channel English teaching point पे वेलकम है। आज के सेशन में हम लोग 12th क्लास 100 मार्क्स हिंदी का VVI objective question answer discuss करेंगे, जो आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन, अर्धनारीश्वर का किस विधा से संबंध है? तो जैसा कि आप जानते हैं अर्धनारीश्वर एक निबंध है और यह निबंध रामधारी सिंह दिनकर जी के द्वारा लिखा गया है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वन का ए, वन का right answer A. Second question, Ravindra का संधि विच्छेद है। रविंद्र का जो संधि विच्छेद होगा रवि प्लस इंद्र, मतलब इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, टू का ए। थर्ड क्वेश्चन, जानने की इच्छा रखने वाले को कहते हैं। तो जानने की इच्छा रखने वाले को जिज्ञासु कहते हैं। इसका राइट आंसर होगा थ्री का बी। फोर्थ क्वेश्चन, जयशंकर प्रसाद किस बात से संबंधित रचनाकार है? तो जयशंकर प्रसाद छायावाद से संबंधित रचनाकार है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, फोर का राइट आंसर ऑप्शन ए छायावाद। क्वेश्चन नंबर फाइव, कविता बलि के रचनाकार है। कविता बलि के रचनाकार है। इसका जो राइट आंसर होगा कविता बलि तुलसीदास के द्वारा रचित है। तो कविता बलि के रचनाकार तुलसीदास है। इसका right answer option B. Question number six, जिस पुरुष की स्त्री मर गई हो क्या कहलाता है? क्वेश्चन नंबर सिक्स, जिस पुरुष की स्त्री मर गई हो क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर होगा वह पुरुष विधुर कहलाता है। इसका ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, ऑप्शन सी सिक्स का। क्वेश्चन नंबर सेवन, चिरीमार कौन सा समास है? तो चिरीमार तत्पुरुष समास है। इसका जो राइट आंसर होगा option A. Question number eight, Sahitya Lahari किन की रचना है? साहित्य लहरी किन की रचना है? तो साहित्य लहरी सूरदास की रचना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, एट का बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रगीत और समाज किन की रचना है? तो प्रगीत और समाज नामवर सिंह की रचना है। नाइन का राइट आंसर होगा option B Namvar Singh. Question number ten, एक लेख और एक पत्र के लेखक हैं। एक लेख और एक पत्र के लेखक भगत सिंह है। इसका जो राइट आंसर होगा टेन का B Bhagat Singh. Next question, question number eleven, उसने कहा था शीर्षक का कहानीकार कौन है? तो जैसा कि आप जानते होंगे उसने कहा था लेखक चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी के द्वारा लिखा गया है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, अलेवन का A. Next question, question number twelve, निम्नांकित में कौन उसने कहा था शीर्षक कहानी का नायक है? तो जैसा कि आपको याद होगा उसने कहा था कहानी का नायक लहना सिंह है। इसका जो राइट आंसर होगा option B Lehna Singh. Next question, उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है? तो उसने कहा था एक चरित्र प्रधान कहानी है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी चरित्र प्रधान। थर्टीन का बी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, बालकृष्ण भट्ट ने किस पत्रिका का संपादन किया? तो बालकृष्ण भट्ट ने हिंदी प्रदीप नामक पत्रिका का संपादन किया था। इसका राइट आंसर होगा option D. Question number fifteen, Balkrishna Bhatt की रचना बातचीत है। तो बालकृष्ण भट्ट की रचना बातचीत एक ललित निबंध है। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए ललित निबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओ सदानीरा के लेखक कौन है? तो ओ सदानीरा के लेखक जगदीश चंद्र माथुर है। इसका जो राइट आंसर होगा option D. Next question, O Sadanira किस नदी को निमित्त बनाकर लिखा गया है? तो ओ सदानीरा गंडक नदी को निमित्त बनाकर लिखा गया है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी गंडक। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, अर्धनारीश्वर निबंध कब प्रकाशित हुआ था? अर्धनारीश्वर निबंध उन्नीस सौ बावन में प्रकाशित हुआ था। इसका जो राइट आंसर होगा डी उन्नीस सौ बावन। क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, दिनकर को किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? तो जैसा कि आप जानते हैं रामधारी सिंह दिनकर राष्ट्रकवि भी है और उन्हें भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार उनकी रचना उर्वशी के लिए मिला था। इसका जो राइट आंसर होगा option B Urvashi. Next question, question number twenty, रोज शीर्षक कहानी के कहानीकार कौन है? तो रोज कहानी शीर्षक के कहानीकार सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा option C. Next question, Bhagat Singh ने कैसी मृत्यु को सुंदर कहा है? तो भगत सिंह ने देश सेवा के बदले दी गई फांसी को सुंदर कहा है। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सेशन में, तब आपको इससे आगे के सेट पर डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। Take care, good bye.